Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, पता चल रहा है कि आज हम बनाने जा रहे हैं veg soya pulao, एक बहुत ही healthy recipe, complete recipe और one pot meal recipe. मतलब आप फटाफट से बना सकते हैं। रोज़ रोज़ की रोटी सब्जी खा के बोर हो गया ना, तो 10 मिनट से 15 मिनट में आप इसको ईज़िली बना सकते हैं और जो भी आपके घर में सब्जियां हों उसी से आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और recipe शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो यहाँ पे मैंने एक कप सोया चंक्स ले लिया है और इसमें मैंने यहाँ पे गर्म पानी डाल दिया है। इसके बाद अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसको आधे घंटे के लिए सोक करके रख देंगे ताकि ये सोया चंक्स अच्छे से फूल जाए। नमक डालने से ये क्या होता है कि सोया चंक्स ना फीके नहीं लगते, थोड़े से नमकीन हो जाते हैं। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे एक कप basmati rice लिया। आप कोई भी राइस ले सकते हैं, जो भी आप नॉर्मल घर में खाते हैं वो आप राइस ले सकते हैं। थोड़ा basmati rice लेने से पुलाव का टेक्सचर अच्छा खिल के आता है, मतलब चावल थोड़े लंबे लंबे ग्रेन्स के अच्छे बनते हैं। और इसको मैंने दो से तीन पानी अच्छे से वॉश कर लिया है। तो दो से तीन पानी आप अच्छे से चावलों को धुल लीजिएगा थोड़ा सा रगड़ के, ताकि जो इसका स्टार्च हो वो निकल जाए। और ये देखिए चावल अच्छे से मैंने धुल लिया। उसके बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे और आधे घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। भिगो के रखना ज़रूरी है। चावल जब भी आप बनाएं ना, उसको भिगो के आधे घंटे ज़रूर रखें। फिर मैंने यहाँ पे थोड़ी सी सब्जियाँ ली हैं, जिसमें मैंने बीन्स, प्याज और मटर लिए, फ्रोज़न मटर यूज़ किया। और यहाँ पे ये देखिए सोया चंक्स अच्छे से फूल गए हैं। अब इसको हम हाथों से ऐसे दबा के स्क्वीज़ करके इसका थोड़ा पानी निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारे सोया बड़ी बहुत ही अच्छे से फूल गए थे। अब हम इसको थोड़ा सा मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच यहाँ पे दही डाला है। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला है। उसके बाद यहाँ पे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और आधी छोटी चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा कसूरी मेथी क्रश करके डाल दिया है। इन सबको अच्छे से हम मैरिनेट करके 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा इसमें soyabean में ना अच्छे से इसका फ्लेवर आ जाता है मैरिनेशन से, तो अच्छा लगता है मसालों का। फिर मैंने यहाँ पे एक पैन रखा है, इसमें मैंने बटर डाला है और उसके बाद कुछ खड़े मसाले, जैसे यहाँ पे जीरा डाला है, लौंग, काली मिर्च, तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची और दो दालचीनी के टुकड़े डाले हैं। और थोड़ा सा अच्छे से खड़े मसालों को हल्का सा हम भून लेंगे। फ्रेंड, इसमें आप देसी घी का या बटर का यूज़ ज़रूर करिएगा, पुलाव में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद अदरक, लहसुन और मिर्च यहाँ पे मैंने कट करके रखी थी, वो हम इसमें डाल देंगे। आप यहाँ पे अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे थोड़े से काजू रखे थे मैंने, वो डाले हैं।
काजू ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, अगर अच्छा नहीं लगता उसका टेस्ट पुलाव में तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। और इन सबको अच्छे से हम भून लेंगे। उसके बाद हम प्याज जो हमने कट करके रखी है लंबे स्लाइसेस में, प्याज आप थोड़े लंबे स्लाइसेस में ही कट करिएगा, पुलाव में अच्छा स्वाद आता है इसका। और उसके बाद हम इसमें प्याज डाल के और अच्छे से इसको भी भून लेंगे। जब थोड़ा सा हमारा प्याज भून जाए ना, उसके बाद हम फिर सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसमें बीन्स डाल दी हैं और बीन्स डालने के बाद फिर मैंने इसमें मटर डाला है। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च वगैरह भी डाल सकते हैं, टमाटर वगैरह भी डाल सकते हैं। टमाटर तो बाद में डालेंगे, लेकिन इन सब सब्जियों को पहले अच्छे से हम भून लेंगे। वैसे तो आप इसको रिफाइन में भी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप देसी घी ज़रूर डालिएगा। रिफाइन भी डालिए, बट थोड़ा सा देसी घी आप एक चम्मच और डेढ़ चम्मच के आसपास ज़रूर डालिएगा। फिर यहाँ पे मैंने ये जो soya chunks रखे थे मैरिनेट करके, वो हम इसमें डाल दिए हैं। इसको भी अच्छे से भून लेंगे सब्जियों के साथ ही। जब हमारी सब्जियां भून जाएं तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे डाला है डेढ़ से दो बड़े चम्मच गरम मसाला पाउडर। बहुत ज़्यादा यहाँ पे मसाले नहीं डाले हैं क्योंकि पहले भी मैंने खड़े मसाले डाले थे। और उसके बाद आधी छोटी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाली है मैंने। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है, जिससे इसमें कलर भी अच्छा आएगा पुलाव में और बहुत तीखा भी नहीं बनेगा। तो इन सब और सब्जियों को, मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। और इन सबको मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे चावल जो हमने भिगो के रखा था, वो हम चावल इसमें डाल देंगे, उसका पानी निकाल के। और चावल को फ्रेंड्स आप ज़रूर आधे घंटे तक भिगोइएगा। और सब्जियों और चावलों को फिर अच्छे से मिक्स करते हुए, मिलाते हुए और दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसको भी भून लेंगे चावलों के साथ। इन भूनने से क्या होता है ना कि पुलाव बहुत ही खिला हुआ बनता है। तो बस इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। और फ्रेंड्स पुलाव में सबसे ज़्यादा ख्याल आपको रखना होता है पानी के मेजरमेंट का। अगर आपने एक कप चावल यूज़ किया है तो आप डेढ़ कप ही पानी डालें, उससे ज़्यादा नहीं। तो उससे क्या होता है कि पुलाव हमेशा खिला ही बनेगा आपका। तो ये देखिए पानी डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे नमक और इसको पाँच से सात मिनट तक ढक के छोड़ देंगे। और बीच-बीच में आप चेक करते रहिएगा चावल पका है या नहीं। तो बस फ्रेंड्स अब ये पुलाव हमारा रेडी हो जाएगा। पाँच से सात मिनट बाद आप देखेंगे एकदम khila khila pulao रेडी हो गया। तो ये देखिए फ्रेंड्स अब हम इसको सर्व करेंगे। यहाँ पे मैंने रायता के साथ इसको सर्व किया है। ये प्याज टमाटर का रायता बहुत ही अच्छा लगता है इस पुलाव के साथ। तो फ्रेंड्स अगर ये recipe आपको अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे न्यू होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा।